Hello friends, welcome back at our channel. स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube channel SZ Study पे। गाइज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि एएमयू में जो एडमिशन होता है, यानी इनका लिस्ट निकलता है, तो ये लिस्ट कितना लिस्ट होता है, टोटल कितने लिस्ट आता है, उसके बाद चांस मेमो वाला जो लिस्ट होता है ये क्या होता है, इसमें कितने स्टूडेंट का जो यानी एडमिशन हो पाता है, और उसके बाद स्पेशल कैटेगरी वाला जो लिस्ट आता है इसमें क्या क्या छूट है आपको और एडमिशन इसमें कैसे होता है आपका, ये सब कुछ हम बताएंगे आपको और डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। और कितना मार्क्स आपका जो होगा, तो आप इन सब में से किसी एक लिस्ट में आएंगे या फिर सिलेक्टेड लिस्ट में आएंगे या Chance Memo List में आएंगे या स्पेशल कैटेगरी वाला लिस्ट में कौन स्टूडेंट आएगा, वो सब हम डिटेल में बात करेंगे। गाइज आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा एंड वीडियोस अगर पसंद आ रहे तो वीडियोस को लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। सो गाइज स्टार्ट करते हैं हम लोग। सो let's start. Guys अगर हम बात कर लें मतलब स्टूडेंट का जो लिस्ट आता है, इसमें से टोटल तीन लिस्ट आते हैं स्टूडेंट का। सबसे पहला जो लिस्ट आता है ना गाइज, ये सेलेक्टेड स्टूडेंट्स का आता है। ये सेलेक्टेड स्टूडेंट्स का लिस्ट आता है, इसमें जितने सीट्स हैं ना उसके हिसाब से इनमें सब स्टूडेंट मेंशन रहता है, सभी का रोल नंबर, और उनको डेट दे दिया जाता है कि यानी इनको जो सेलेक्टेड वाला लिस्ट है, इनको इनका जो एडमिशन होता है, एडमिशन प्रोसेस जो चलता है वो दो दिन में समाप्त हो जाता है। यानी फर्स्ट लिस्ट में जो स्टूडेंट आते हैं लगभग सेवन हंड्रेड, फाइव हंड्रेड जितना भी होता है, तो इनका एडमिशन प्रोसेस जो है वो टू डेज़ में क्लियर हो जाता है एडमिशन, और फर्स्ट डे बुलाया जाता है इनको, फिर सेकंड डे इन्हीं को बुलाया जाता है सेलेक्टेड लिस्ट वाले को। तो इनका दो दिन में सारा एडमिशन का काम जो है ख़त्म हो जाता है। तो गाइज इनमें से है ना हर रोज़ लगभग ऐसे फर्स्ट डे अगर ट्वेंटी सिक्स को एडमिशन हो रहा है या फिफ्टींथ को हो रहा है, फिफ्टींथ को मान लेते हैं, अगर फिफ्टीन को दिसंबर को एडमिशन हो रहा है तो फर्स्ट फर्स्ट लिस्ट वाले का होगा और जितना को पहला दिन बुलाया उनका होगा। तो इनमें से अगर 200 स्टूडेंट को बुलाया या 300 स्टूडेंट को बुलाया ना गाइज, तो उनमें से 100 स्टूडेंट लगभग अब्सेंट रहता है, और जो अब्सेंट रहा तो उनका एडमिशन और होना बहुत ही मुश्किल है, एडमिशन नहीं होगा उनका। जो रिपोर्टिंग के टाइम एडमिशन के टाइम मतलब जो अटेंडेंस होता है उसमें अगर जो अब्सेंट हो गया उनका एडमिशन और नहीं होगा, बहुत झमेला हो जाएगा, उनका होना मुश्किल है। ओके गाइस, तो जिनको लिस्ट के अकॉर्डिंग जो पहुंचा हुआ रहता है उनका एडमिशन होता है। तो फर्स्ट लिस्ट होता है क्या, आप समझ गए, इनमें दो दिन में बुलाया जाता है फर्स्ट लिस्ट वाले को, यानी जो सेलेक्टेड लिस्ट में होते हैं। उसके बाद क्या है, सेकेंड लिस्ट जो आपका है वो चांस मेमो का होता है। चांस मेमो सेकेंड लिस्ट जो आपका है वो चांस मेमो का होता है। ये क्या होता है गाइज, ये बोलते हैं चांस मेमो को हम दूसरे इसमें बोल सकते हैं कि ये वेटिंग वाले जो होते हैं ना उनको बुलाया था, यानी चांस मेमो वाले स्टूडेंट वो होते हैं जिनका वेटिंग में रहता है, यानी सिलेक्टेड लिस्ट से फुल हो गया, उसके बाद वेटिंग का जो लिस्ट निकलता है ना गाइज, इसमें चांस, इसको Chance Memo List बुलाया जाता है। इसमें लगभग आपका फिफ्टीन हंड्रेड स्टूडेंट्स को बुलाया जाता है और इसको दो से तीन दिन में बुलाया जाता है, तीन दिन लगभग फिफ्टीन हंड्रेड स्टूडेंट्स को तीन दिन में बुलाया जाता है या इनको भी दो दिन में बुलाया जाता है। तो दो दिन में अगर इनको जो बुलाया जाएगा तो साढ़े सात सौ करके स्टूडेंट को बुलाया जाएगा, और उनमें से आप यहाँ पे भी लगभग बोला जाता है ना गाइज कि एक हज़ार वेटिंग जो है क्लियर हो जाता है। तो कैसे होता है कि ये इनमें से पंद्रह सौ में से एक हज़ार स्टूडेंट का स्टूडेंट एडमिशन हो जाता है। तो एक हज़ार का होता नहीं है। क्या होता है कि आपको आपका नाम लेके बुलाएगा या फिर आपने रिपोर्टिंग के बाद आपका एडमिशन जो होगा ना, तो वो क्या होता है कि जैसे रूम के बाहर आपका जिस हॉल में काउंसलिंग होना है, जहाँ पे रिपोर्टिंग होना है, उसके बाहर या नोटिस बोर्ड पे लिखा हुआ मतलब लिस्ट लगा हुआ रहता है कि रैंक, यानी वेटिंग में भी रैंक होता है। वेटिंग में एक से लेकर पंद्रह सौ तक आपका रैंक रहेगा। तो इसमें से वन से लेकर हंड्रेड तक जितने भी बच्चे आएंगे इनको क्या करेगा, मतलब फलाना रूम पे लिया जाएगा। तो उस रूम में एक से लेकर सौ तक स्टूडेंट बुलाया तो आप सोचेंगे सौ स्टूडेंट इतना छोटा रूम है, लेकिन वहाँ आपको बीस पच्चीस ही देखने को मिलेंगे, देखने को मिलेंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट नहीं आते हैं। कहीं कोई किसी ने कहीं एडमिशन, सेलेक्टेड लिस्ट में भी ऐसा ही होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट नहीं आ पाते हैं, किसी ने कहीं एडमिशन ले लिया होता है। वेटिंग में सबसे ज़्यादा ऐसा होता है। क्या होता है कि स्टूडेंट सोचता है कि मेरा वेटिंग में आ गया, क्या जाएं हम, सिलेक्टेड लिस्ट से तो फुल हो गया, वैसे फिर इतना वेटिंग है कैसे जाएं। तो इसी इसमें आप लोगों का एडमिशन होने का चांसेस बढ़ जाता है। जो आया हुआ रहता है उसका एडमिशन हो जाता है। तो वन से लेकर हंड्रेड तक अगर किसी रूम में बुलाया जाता है तो वहाँ पे थर्टी स्टूडेंट मौजूद रहता है, ट्वेंटी स्टूडेंट मौजूद रहता है, तो उन सबका हो जाता है, उनका अटेंडेंस होगा। उसके बाद फिर काउंसलिंग रूम में जाके काउंसलिंग होता है और वहाँ पर सारा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन सब कुछ सारा प्रोसेस चलते रहता है। लगभग दिन भर टाइम लगता है। मैं एडमिशन प्रोसेस पे डिटेल में वीडियो बना दूंगा, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। ओके गाइज, तो आप सेकेंड लिस्ट समझ गए, चांस मेमो वाला लिस्ट, यानी दो दिन में बुलाया जाता है, इसको भी दो दिन तीन दिन दो दिन में बुलाया जाएगा, आपको भी साढ़े सात सौ को फर्स्ट डे बुलाया जाता है, उसके बाद सेकेंड डे भी साढ़े सात सौ स्टूडेंट को बुलाया जाएगा। तो गाइज यहाँ तक आप समझ गए कि Chance Memo List Kya hai आपका, आपको समझ आ गया होगा। अगर फिर भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं या कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, ताकि अगर, अगर आप कमेंट करते हो तो दूसरे स्टूडेंट को भी सीखने को मौका मिलता है जो उनको पता नहीं होता, या फिर उनको पता होता तो वो खुद आपको बता देते हैं। ओके गाइज, तो चलिए तीसरा जो आपका लिस्ट है वो स्पेशल कैटेगरी वाला है। स्पेशल कैटेगरी का जो लिस्ट निकलता है ना गाइज, ये, ये आपका थर्ड लिस्ट है। इसमें क्या है कि इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनका सेलेक्टेड लिस्ट में भी नाम होता है, अगर वहाँ नहीं भी होता है तो यहाँ पे जिनका नाम होता है ना गाइस, तो ये सेलेक्ट होते हैं, इनका डॉलर का निशान या फिर कुछ जिसे इंडिकेट कर दिया जाता है कि ये स्टूडेंट जो है ना सेलेक्टेड है, जिसका स्पेशल कैटेगरी में चाहे मार्क्स कुछ भी हो, अगर स्पेशल कैटेगरी में आपका नाम आ गया और कोई वहाँ पे पर्टिकुलर सिंबल दे दिया जाता है, चाहे डॉलर का देता है, वैसे मैंने स्पेशल कैटेगरी का तो दिया नहीं था तो मुझे उतना पता नहीं, लेकिन एक पर्टिकुलर सिंबल दे दिया जाता है कि आपका रिकॉग्नाइजेशन, रिकॉग्नाइज कैसे किया जाएगा, तो उसके लिए तो आप अगर वहाँ पे अगर आपका कोई भी निशान या कुछ भी हो तो स्पेशल कैटेगरी में जो ज़्यादातर स्टूडेंट होते हैं ना, इनका सेलेक्ट, सेलेक्ट मतलब एडमिशन और सब्जेक्ट इनका कंफर्म होता है, इनको मिल जाता है, क्योंकि छूट है, रिजर्वेशन है तो एडमिशन मिलेगा ही, फ़ायदा तो कुछ मिलेगा ना आपको। आपके पास कोई भी स्पेशल अगर कैटेगरी है, आपने लगाया था एडमिशन के साथ, तो वो ओरिजिनल वाला आपको लेके जाना है एडमिशन के लिए, आपका बहुत ईजिली एडमिशन हो जाएगा। अगर आपका स्पेशल कैटेगरी में है ना गाइज, अगर नाम रहेगा वेटिंग में भी है और स्पेशल कैटेगरी में भी है, तो स्पेशल कैटेगरी वाला को भी दो दिन में बुलाया जाता है। तो आप स्पेशल कैटेगरी वाला जब बुलाया जाएगा तब जाइएगा आप, आ, वेटिंग वाला में अगर जाइएगा वैसे देखिएगा कि चांस है कि नहीं एडमिशन का, अगर नहीं तो स्पेशल कैटेगरी वाला, में अगर नाम है आपका तो उसमें आप ज़रूर जाइएगा, आपका एडमिशन हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे सब्जेक्ट्स जो हैं वो वैकेंसी रह जाती है, क्योंकि बचा के रखता है कि जो बाद में स्पेशल कैटेगरी के वाले जो स्टूडेंट आएंगे उनके लिए उनका एडमिशन कैसे होगा, तो उनके लिए बचा के रखता है। तो जो बहुत सारा सीट जो है ना बच जाता है, तभी तो सेकेंड ईयर में चेंज हो पाता है सब्जेक्ट, क्योंकि लिमिटेड है सब जो बचा के रखता है स्पेशल कैटेगरी वाला का स्टूडेंट्स के लिए, और यहाँ तक आते आते स्टूडेंट्स जो है बहुत कम पहुँचते हैं एडमिशन के लिए, तो इसलिए सब्जेक्ट जो है बहुत ज़्यादा बच जाता है और उसके बाद वैकेंसी रह जाती है, तो सेकेंड ईयर में चेंज हो जाता है, या फिर बहुत ज़्यादा खाली रहता है तो फिर सब्जेक्ट्स को भरने के लिए जो है दस पंद्रह दिन में, दो सप्ताह एक सप्ताह में फिर से सब्जेक्ट चेंज का ऑप्शन दे देता है, आप जाके चेंज करा सकते हैं सब्जेक्ट। ओके गाइज, आपको तीनों लिस्ट के बारे में समझ आ गया होगा सब कुछ। अगर वीडियो अगर पसंद आया हो या फिर कोई भी पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, एंड कोई भी डाउट आपके मन में है तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, एंड मुझे मैसेज कीजिएगा इंस्टाग्राम पे, मैं कोशिश करता हूँ आपका रिप्लाई करने का। सो गाइज I hope कि आपको वीडियो <clears throat> पसंद आया होगा, और जो भी डाउट रह गया तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और एडमिशन प्रोसेस का जो भी सारा जितना भी जो कुछ लगेगा आपको, क्या क्या प्रोसेस चलेगा आपका, आपका हॉस्टल कैसे मिलेगा, सब कुछ हम डिटेल में कवर करने वाले हैं। इंशाल्लाह मैं वीडियो बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगा चैनल पे, एंड चैनल पे बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.